Hello friends, my name is Vikas.
हमारी एक एप्लीकेशन है फ्रेंड्स कैरियर क्लाउड्स के नाम से, जो आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन पे आपको हमारे कोर्सेज जो हम ऑफर करते हैं वो मिलेंगे। जैसे ही आपने एप्लीकेशन डाउनलोड किया उसके बाद आप लॉगिन लॉगिन कर सकते हैं गूगल आईडी से, and once you have logged in आपको इस पेज पे ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, जहाँ पे आपको दिखेंगे जो हमारे सारे कोर्सेज हैं हम जो ऑफर करते हैं वो यहाँ पे जाके सर्च कर सकते हैं। जैसे हम कोर्सेज में क्या ऑफर करते हैं, सबसे बड़ी बात हम बाइलिंगुअल कोर्स ऑफर करते हैं, मतलब आपको Hindi में भी मिलेगा और आपको इंग्लिश में भी कंटेंट मिलेगा। डेली बेसिस पे हम आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं। जो डेली के करंट अफेयर्स होते हैं, जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट रहती हैं, जिसके पूछे जाने के चांसेस रहते हैं, वो हम डेली बेसिस पे आपके साथ कवर करते हैं। एप्लीकेशन में भी, ठीक है, आपको पीडीएफ मिलेगी, फिर 20 क्वेश्चंस की एक क्विज होगी इसके साथ साथ, और हमारे यूट्यूब चैनल पे भी आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पे हम पूरे कंटेंट को अच्छे से कवर करते हैं। इसके अलावा अगर Weekly की बात करें, Weekly में भी आपको 50 क्वेश्चंस की एक क्विज मिलेगी हर हफ्ते। इसी के साथ साथ हर हफ्ते आपको Weekly बेसिस पे क्वेश्चंस एमसीक्यू प्रोवाइड किए जाएंगे, जो उस पूरे हफ्ते के कंपाइल्ड क्वेश्चंस होंगे, सभी के सभी इंपॉर्टेंट। एंड अगर मंथली की बात करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेशन हो जाता है हमारा। मंथली वीडियोस में आपको मंथली करंट अफेयर्स प्रोवाइड किए जाएंगे, मंथली पीडीएफ्स प्रोवाइड की जाएंगी, एंड टॉप 100 क्वेश्चंस की आपको एक पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी, जिसमें उस पूरे महीने के जो सबसे बेहतरीन क्वेश्चन आंसर होंगे, जो सबसे बेहतरीन करंट अफेयर्स पूछे जाने के चांसेस होंगे, वो क्वेश्चंस बना के हम आपको प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी प्रिपरेशन हो सके। तो आप देख रहे हैं, आप हमारे कोर्स से आपको कितना सारा कंटेंट मिल रहा है जो आपकी रिवीजन में कितना ज़्यादा हेल्प करने वाला है, डेली, मंथली, Weekly, ठीक है, और उसके साथ साथ उनकी क्विजेज भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। जैसे ही हमने बात की, ये सारा ही कंटेंट आपको बाइलिंगुअल Hindi में भी मिलेगा और इंग्लिश में भी मिलेगा, ठीक है। ये बहुत हेल्पफुल रहना है आपके प्रिपरेशन के लिए, तो सभी कंटेंट को एक बार आप ज़रूर देख सकते हैं हमारा। आप अगर रेफर करना चाहते हैं, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाइए, यूट्यूब चैनल पे जाके आपको दिखेगा हम किस तरीके से बच्चों की कितने अच्छे से प्रिपरेशन कराते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो थी डेली, Weekly और मंथली की बात। इसी के साथ साथ आपको याद रखना है, हम बैंकिंग अवेयरनेस के भी क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर कराते हैं। बैंकिंग से रिलेटेड जो भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, उससे रिलेटेड जो भी टारगेटेड क्वेश्चंस होंगे हम आपके कवर करेंगे, चाहे वो करंट अफेयर्स में आए, चाहे हमें उसे जीएस में कवर करना पड़े। इसी के साथ साथ आप देख सकते हैं, हम बैंकिंग एंड इकोनॉमी के क्विज भी आपको डेली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, मंथली बेसिस पे प्रोवाइड करते हैं, ताकि आपकी रिवीजन होती रहे। जब भी कुछ नया क्वेश्चन बनता है, हम आपको टारगेट हमारा यही रहता है कि बच्चों को जल्दी से जल्दी वो कंटेंट प्रोवाइड किया जाए। इसके अलावा हम आपको टॉपिक वाइज क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करते हैं। टॉपिक वाइज, जैसे टॉपिक वाइज कंटेंट क्या होता है, जैसे कोई नई एप्लीकेशन आई है, कोई नेशनल अफेयर्स है, कोई इंटरनेशनल अफेयर्स है, कोई स्पोर्ट्स का क्वेश्चन है, कोई अवार्ड का क्वेश्चन है, कोई नई बुक रिलीज की गई है, या हम इंपॉर्टेंट डेज जो कब कौन सा दिन मनाया जाता है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस, फिर इसके अलावा एनवायरनमेंट में क्या कोई नई स्पीशीज डिस्कवर की गई है उससे रिलेटेड क्वेश्चन। तो हम देखते हैं सारे क्वेश्चन ही जीएस में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। तो और ये टॉपिक ऐसे होते हैं बच्चे छोड़ देते हैं, लेकिन ये इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आप अगर आप इनको अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपका अफेयर्स, आपका जो जीएस सेक्शन होगा वो बहुत अच्छी से क्लियर हो जाएगा, बहुत अच्छी प्रिपरेशन होगी। और ये हम मंथली बेसिस को आपको कराते हैं, मतलब हर महीने हम आपको इनकी टॉपिक वाइज पीडीएफ भी प्रोवाइड करेंगे, एज वेल एज अगर आपको इससे रिलेटेड कंटेंट पढ़ना है तो आप यूट्यूब पे जाके हमारे चैनल पे देख सकते हैं, हम टॉपिक वाइज वीडियोस भी कवर करते हैं। इन दी एंड फ्रेंड्स, मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि जो कंटेंट हम प्रोवाइड करते हैं वो बहुत हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। अगर आप चाहते हैं हम आप, आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप हमारे ऐप को जाके चेक कीजिए एंड यूट्यूब चैनल को भी आके चेक कीजिए, जो आपकी प्रिपरेशन में बहुत हेल्पफुल रहेगा।
तो चलिए फ्रेंड्स, अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिस्कस करेंगे फर्स्ट वीक ऑफ May के। ये सेशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। एक और चीज़ फ्रेंड्स, क्वेश्चंस स्टार्ट करने से पहले, इस वीडियो को आगे देखने से पहले मैं चाहता हूँ आप सब अपने नोट्स निकालें जो आप डेली बनाते हैं, वन लाइनर फॉर्मेट में मैंने आपको बोला हुआ है, उनको निकालें। एक बार दो मिनट लगेंगी, सारे नोट्स एक बार पढ़ लो पिछले एक हफ्ते के जो भी बनाए हमने, ठीक है। वो पढ़ के फिर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना एंड देखना कितना डिफरेंस आता है आपकी प्रिपरेशन में। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है कि स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है? तो स्वच्छ भारत मिशन अर्बन की बात करें, जो फर्स्ट वर्जन था 2014 में रिलीज किया गया था। सेकंड वर्जन की बात करें तो इसका जो दोनों का एम क्या है, स्वच्छ भारत मिशन गांधी जी के आइडियोलॉजीज पे चलना, और 2 अक्टूबर को ये रिलीज किया गया था 2014 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा कि भाई एरिया को साफ रखो, स्वच्छता पे बात की गई थी। ऐसे ही जो सेकंड वर्जन था इसका, उसमें क्या बात की गई कि जो सिटीज़ हैं उनको क्लीन रखो, उनको क्लीन करो, उनके क्लीन के लिए बात करने की बात की गई। और ये स्वच्छ भारत अर्बन 2.0 ये किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है? Ministry of housing and urban affairs के अंडर आता है ये, ठीक है। चलिए, और ये जो Swachh Bharat mission urban 2.0 it was launched under national behaviour change communication framework for garbage free cities, मतलब to make cities garbage free, to make cities garbage free. इसीलिए आपका ये Swachh Bharat mission urban 2.0 launch किया गया था, किसके द्वारा? Ministry of housing and urban affairs के द्वारा। Next, at what percent of micro enterprise will receive subsidies in their business under Z certification scheme? ये Z सर्टिफिकेशन स्कीम किस लिए आई थी कि कोई भी आपका जो प्रोडक्ट होगा आप उसको एक ये सर्टिफिकेट ले सकते हैं जो आपके इंटरनेशनल लेवल पे भी माना जाएगा। ये तीन सर्टिफिकेट दिए जाएंगे, गोल्ड, सिल्वर और आपका ब्रॉन्ज लेवल के हिसाब से, ठीक है। उस हिसाब से दिखाया जाएगा कि आपके ये हर जगह ये सर्टिफिकेट एक वैलिडेशन का काम करेगा। तो यहाँ पे सब्सिडीज़ की बात करें तो माइक्रो में कितनी सब्सिडी मिली, मीडियम में कितनी मिली और स्मॉल में कितनी मिली, ये सारी देख लें। अगर इसकी बात कर रहे हैं हम सब्सिडीज़ की, तो जो आपके माइक्रो एंटरप्राइजेज में जो सब्सिडी दी गई है वो है 80%, स्मॉल एंटरप्राइजेज में 60% और मीडियम एंटरप्राइजेज में 50% सब्सिडी देने की बात की गई है। तो यहाँ पे माइक्रो में कितनी हो गई, 80% सब्सिडी। नेक्स्ट हम बात करेंगे ONDC की। ONDC क्या है? ये एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। रीज़न क्या है, जो भी आपके किराना वाले स्टोर्स हैं, लोकल किराना स्टोर्स हैं, उनको ऑन बोर्ड किया जाए, उनको साथ लेके आगे बढ़ा जाए, उनकी हेल्प की जाए, ठीक है। This will be onboarding around 30 million sellers across 100 cities in 6 months, ठीक है। ये ONDC का काम रहेगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया ये प्लेटफॉर्म है। ONDC की फुल फॉर्म पूछी जाए तो आपसे है open network for digital commerce, open network for digital commerce. ये आपकी क्या है, फुल फॉर्म रहेगी ONDC की। 100 सिटीज़ में 6 मंथ के अंदर 100 सिटीज़ में जो लोकल किराना स्टोर्स हैं उनको ऑनबोर्ड करने के लिए ये लॉन्च किया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो ओ की फुल फॉर्म पूछी गई है यहाँ पे, ओ क्या है आपका, ओपन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, name the bank that recently launch the first digital product pre approved personal loans. Pre approved personal loans या फिर इसी ये, ये एक फैसिलिटी थी, इस बैंक ने जो ये फैसिलिटी प्रोवाइड की, प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन और इंस्टेंट लोन की, ये दो फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई थी। किन के द्वारा? वो कौन सा बैंक रहेगा आपका, वो है आपका इंडियन बैंक। और इस प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन्स ये अंडर वेव प्रोजेक्ट के लाया गया है, ठीक है। वेव प्रोजेक्ट क्या है? World of advanced virtual experience. अब हम जानते हैं सब कुछ डिजिटाइज हो रहा है, ठीक है, तो हमें डिजिफाइन फिनटेक सेक्टर में भी डेवलपमेंट करनी पड़ेगी। तो डेवलपमेंट करनी पड़ेगी तो नए नए हमें स्कीम्स, नई नई तरीके लाने पड़ेंगे ताकि हम कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकें और अपने कंपटीशन से आगे बढ़ सकें। इसीलिए प्री अप्रूव्ड पर्सनल लोन्स की ये डिजिटल प्रोडक्ट लाया गया किसके द्वारा? इंडियन बैंक के द्वारा। नेक्स्ट अगर मैं आपसे अगर क्वेश्चन पूछूं, सेमिकॉन इंडिया, सेमिकॉन इंडिया 2022 कहाँ पे हुई थी और किन के द्वारा इनॉग्रेट करी गई थी? ये हुई थी बेंगलुरु में, बेंगलुरु में हुई थी। और ये इनॉग्रेट किन के द्वारा की गई थी? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा इस सेमिकॉन इंडिया 2022 कॉन्फ्रेंस को इनॉग्रेट किया गया। रीज़न क्या था? इंडिया को हम सेमीकंडक्टर का हब बनाएंगे मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ठीक है। फिर इसी के साथ साथ अगर मैं क्वेश्चन पूछूं, इंडिया का पहला इथेनॉल प्लांट कहाँ सेटअप किया जाएगा? इंडिया का पहला इथेनॉल प्लांट कहाँ पे सेटअप किया जाएगा? ये किया जाएगा पूर्णिया में। कहाँ पर? पूर्णिया में। और ये जो इथेनॉल प्लांट है ये ग्रेन बेस्ड होगा, ग्रेन बेस्ड, और इसमें ग्रेन क्या यूज होंगे आपके, जैसे राइस यूज होगा, ठीक है, मेज यूज होगा। और ये पूर्णिया कहाँ पर है? ये है आपका बिहार में, ठीक है। फिर इसी के साथ साथ एक चीज़ और याद रखना, mega health festival, mega health festival, ये मेगा हेल्थ फेस्टिवल कहाँ पे हुआ था? पुडुचेरी में। और पुडुचेरी में अगर आपको याद हो तो एक आई सी पौंडी नाम से भी एक पहला बीच फेस्टिवल कंडक्ट कराया गया था, ठीक है। इसी के साथ साथ याद रखना, नीरज चोपड़ा के होम टाउन में एक स्टेडियम बनाने की बात की गई, किन के द्वारा? हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। बिकॉज हमें पता है जो नीरज चोपड़ा है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? हरियाणा स्टेट से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। Star nine mobility private limited bought the 51% entire stake of the government of India in Pawan Hans limited for कितने अमाउंट? 211.14 करोड़ के लिए star nine mobility private limited ने 51% का entire stake of the government of India का जो 51% स्टेक था पवन हंस लिमिटेड में, उसको परचेज कर लिया है, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया? 211.14 करोड़ रुपीस में। Next question, which Indian airline became the first in Asia to use satellite based landing procedure SBS using the Gagan system? देखो हम नेविगेशन सिस्टम की बात कर रहे हैं, ठीक है, नेविगेशन सिस्टम। और ये जो नेविगेशन सिस्टम है ना, ये क्या है? इंडिजीनियसली डेवलप्ड है, ठीक है, मेक इन इंडिया के अंडर आता है। दूसरी चीज याद रखना, इसका नाम क्या है? गगन सिस्टम। ये गगन सिस्टम अभी रिसेंटली किस एयरलाइन के द्वारा यूज किया गया? वो थी इंडिगो। किस लिए यूज किया गया था? एक पैसेंजर एयरक्राफ्ट को किशनगढ़, किशनगढ़ एयरपोर्ट पर लैंड कराया गया। और ये किशनगढ़ एयरपोर्ट कहाँ है? ये आपका राजस्थान में है, ठीक है। तो यही पूछ रहा है कि वो कौन सी पहली एयरलाइंस बनी जिसने इंडिया का पहला नेविगेशन सिस्टम यूज किया, जिसका नाम है गगन, और ये सैटेलाइट बेस्ड नेविगेशन सिस्टम आपका, ठीक है, ये भी याद रखना, satellite based navigation system. Alright, इसको यूज किया किशनगढ़ एयरपोर्ट पे लैंड करने के लिए। और ये किशनगढ़ एयरपोर्ट कहाँ पर है आपका? ये है आपका राजस्थान में। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया? इंडिगो। नेक्स्ट हम बात करेंगे ministry of port shipping and waterways की। इनके द्वारा अभी इंडिया का पहला indigenous hydrogen fuelled electric vessel develop करने की बात की जा रही है। कहां पर, कौन डेवलप कर रहा है इसको? वो कर रहा है कोचिन शिपयार्ड्स लिमिटेड। ये क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्यों? क्योंकि हम यहाँ बात कर रहे हैं इंडिया का पहला first indigenous hydrogen fuelled electric vessel की, ठीक है, जो हाइड्रोजन से फ्यूल किया जाएगा electric vessel Cochin shipyard limited पे बन रहा है। अब अगर इसी से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन देखें, यहाँ पे आया पहले इलेक्ट्रिक वेसल। अगर आपको याद हो चाइना में, चाइना वो कंट्री बना जिसने पहला इलेक्ट्रिक cruise ship, first biggest electric cruise ship in the world बनाया। फिर दूसरा टर्म आता है यहाँ पे हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन से रिलेटेड अगर क्वेश्चन देखें तो पहला pure green hydrogen making plant कहाँ पे सेटअप किया जा रहा है? ये असम में सेटअप किया जा रहा है ये। और असम में भी कहाँ पर इसको सेटअप किया जा रहा है? जोरहट में। और किसके द्वारा सेटअप किया जा रहा है? ऑयल, ऑयल इंडिया लिमिटेड के द्वारा सेटअप किया जा रहा है, ठीक है। और ये पहला indigenous hydrogen fuel electric vessel कौन बना रहा है, कहां पर? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। इसी के साथ साथ एक और याद रखना, hydrogen plus natural gas blending का प्लांट कहां सेटअप किया गया था? ये गेल के द्वारा सेटअप किया गया था और इंदौर एमपी में सेटअप किया गया था। Next, which Indian naval ship recently, अभी एक इंडियन नेवल शिप ने मेडिकल इक्विपमेंट्स, मेडिकल एड इनको डिलीवर किया श्रीलंका को अंडर एक मिशन जिसका नाम था सागर आईएक्स, ठीक है। ये मिशन का नाम है। इस मिशन के अंदर एक इंडियन नेवल शिप जिसका नाम है INS Gharial, Indian naval ship Gharial ने मेडिकल एड को सप्लाई किया कहां पर? श्रीलंका को, अंडर किस मिशन के अंडर? सागर आईएक्स मिशन के अंडर। नेक्स्ट, अगर अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं जीवहाला, जीवहाला क्या था? जीवहाला अगर आपको याद हो, पर्सनल लोन्स की बात की गई थी एक स्टेट के द्वारा कि प्रिजनर्स को, प्रिजनर्स को पर्सनल लोन देंगे हम जीवहाला। और ये कौन सी स्टेट रहेगी इनको इंप्लीमेंट करने वाली जीवहाला को? वो है आपकी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में जीवहाला आपका जो पर्सनल लोन की स्कीम है लॉन्च की गई प्रिजनर्स के लिए, पर्सनल लोन की बात की गई, ठीक है। फिर एक आ जाता है आपका ऑपरेशन सतर्क। ऑपरेशन सतर्क, जो भी इलीगल ट्रांसपोर्ट होता है, जैसे कोई भी, जैसे आप प्रोडक्ट पे कोई टैक्स नहीं पे करता और उसको चोरी छुपे एक जगह से दूसरी जगह सेल कर रहा है, एक्सपोर्ट कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है, लेकिन उस पर कोई टैक्स पे नहीं कर रहा, तो उस ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए, इवन ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए जो ऑपरेशन लॉन्च किया गया था रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा, वो है ऑपरेशन सतर्क। एक चीज़ और याद रखना, अराउंड 1500 छोटे बच्चों को railway police protection, railway protection force बचा चुकी है from being sold to different locations, ठीक है। फिर ये ऑपरेशन सतर्क कब से कब तक था? 5 से लेके 30 अप्रैल के बीच में ये ऑपरेशन कंडक्ट कराया गया। ये 1500 बच्चे इस ऑपरेशन सतर्क में नहीं, एक जनरल न्यूज़ बताई है मैंने आपको। फिर आ जाता है एक क्वेश्चन आपका, इंडिया की पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी, पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी ये कहाँ पे सेटअप की गई? इंडिया की पहली ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी ओडिशा में इसको सेटअप करा गया, ठीक। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर आईएसी, ये इंडिया का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है जो वो खुद बना रहा है। पूछा जा रहा है किस कंपनी के द्वारा इसको बनाया गया, वो बताना आपको। तो कौन सी है वो कंपनी जो इंडिया का पहला इंडिजीनियस शिप इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर डेवलप कर रही है। तो वो कौन सी कंपनी है वो भी याद रखना, कोचिन शिपयार्ड्स लिमिटेड है। तो दो क्वेश्चन हो गए आपके, एक तो इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर कौन बना रहा है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड बना रहा है, और दूसरी क्या, जो आपका हाइड्रोजन फ्यूल्ड, पहला indigenous hydrogen fuelled electric vessel है वो भी कौन बना रहा है, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा ही बन रहा है वो भी। और इसकी जो आपकी इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट की कॉस्ट रहेगी ये आप याद रखिएगा, ये रहेगी अराउंड 23,000 करोड़ रुपीस। और ये कौन इसको डिलीवर करेगा, इंडियन नेवी, इंडियन नेवी को किस फोर्स को डिलीवर किया जाएगा, इंडियन फोर्स को और इंडियन नेवी को ये डिलीवर कर दिया जाएगा। ठीक है, फिर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है ना इस टॉपिक में, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, वो आ जाता है कि इसका नेम क्या है, वो है आईएनएस विक्रांत। और इसको डिलीवर कब किया जाएगा इंडियन नेवी शिप, इंडियन नेवी को अराउंड May में, 2022 May में ये आपका एयरक्राफ्ट कैरियर को डिलीवर कर दिया जाएगा टू इंडियन नेवी, और इसका नाम है INS Vikrant. Moving on, name the Indian insurance company जिसको रिसेंटली सिग्नेटरी बनाया गया to the United Nation supported principles for responsible investment. कौन सी है वो? वो है H D F C life insurance. I repeat, H D F C life insurance वो पहली इंश्योरेंस कंपनी है जिसको एक सिग्नेटरी बनाया गया to the United Nations to support principles for responsible investment, जिसको पी आर आई भी बोलते हैं। नेक्स्ट, उस बैंक का नाम बताओ जिसने रिसेंटली लॉन्च किया पहला digital product pre approved personal loans को। ये अभी हम देख चुके हैं, ये आपका Indian bank repeated question. Next, I R D A I, I R D A I जो आपकी insurance regulatory and development authority of India है, इन्होंने इंक्रीज कर दिया investment limit of the insurance company, जो कि पहले 35% थी इन द, पहले 25% थी in the financial sector to, उसको बढ़ा के कितना कर दिया है अब 25 से 30% कर दिया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या है, ऑप्शन फोर्थ। नेक्स्ट पे आते हैं। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, अभी इंडिया का पहला, इंडिया का पहला flow chemistry tech hub, I repeat, India का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहाँ सेटअप किया जा रहा है? हैदराबाद में। ठीक है, हैदराबाद में। वो पहली स्टेट कौन सी बनी जिसने एक, अ, टारगेट अचीव किया of 10 gigawatt of solar energy, वो कौन सी स्टेट है? राजस्थान वो स्टेट है। ठीक, फिर इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए T H E Times higher, Times higher education impact ranking 2022 की बात करें तो टॉप पे कौन सी कंट्री रही? ऑस्ट्रेलिया ने टॉप पे किया। ये आपकी यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स के बारे में बताता है। और जो इंडिया की रैंक रही वो आता है फोर्थ। सिमिलरली अगर ऐसी क्रिप्टो करेंसी की बात कर रहे हैं हम, क्रिप्टो करेंसी आप देख रहे हैं कितना गिर गया लास्ट टाइम पे, तो it is not one of the secure investment अगर बोला जाए तो देख के इन्वेस्ट कीजिएगा, ज़्यादा अमाउंट मत करिएगा। कमिंग बैक, क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी के द्वारा याद हो तो एक डाटा रिलीज किया गया अभी चेन एनालिसिस के द्वारा। चेन एनालिसिस ने क्या बताया? चेन एनालिसिस ने डाटा दिया कि अभी रिसेंटली जो गेन्स होते हैं, मतलब गेन्स मतलब प्रॉफिट, किस कंट्री ने क्रिप्टो से ज़्यादा प्रॉफिट कमाया, तो टॉप पे रहा आपका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और इंडिया की रैंक की बात करें तो 2000, अ, इंडिया की रैंक की बात करें तो 21वीं रैंक पे रहा आपका India in the terms of profits, in the terms of crypto gains for the year 2021। तो याद रखना 2021 में इंडिया की क्या रैंक थी? 21वीं इन द क्रिप्टो गेन्स, जो कि रिलीज किया गया क्रिप्टो एनालिसिस के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Anshul Swami was appointed as the managing director and CEO किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के अपॉइंट किए गए? वो है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के आप अंशुल स्वामी को अपॉइंट किया गया as the MD and CEO. ये किनको रिप्लेस करेंगे? ये रिप्लेस करेंगे सुवीर कुमार गुप्ता को। ठीक है, चलो नेक्स्ट पे, who was recently appointed as the additional charge और who has been given as the additional charge of CBDT. CBDT क्या है? Central board of direct taxes के additional charge as the chairman का किनको दिया गया बताइए? कौन है वो व्यक्ति जिनको एडिशनल चार्ज दिया गया as the chairman of CBDT? वो है संगीता सिंह। ठीक है, संगीता सिंह, 2 मई से इनका चार्ज इफेक्ट हो जाएगा 2022। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the Indian badminton player. Indian badminton player का नाम बताओ जिन्होंने अभी रिसेंटली ब्रॉन्ज मेडल जीता, कहां पर? वीमेन सिंगल टाइटल में at thirty ninth edition of badminton Asia championship, जो कि कहां पे हुई थी? फिलीपींस में हुई थी। तो कौन है वो इंडियन बैडमिंटन प्लेयर? वो है पीवी सिंधु, जिन्होंने अभी ब्रॉन्ज मेडल जीता, कहां पर? At the thirty ninth edition of badminton Asia championship, जो कि फिलीपींस में हुई थी। और फिलीपींस से क्या याद रखे थे हम कि ब्रह्मोस को प्रोक्योर करने वाली वो पहली कंट्री कौन सी बनी थी? फिलीपींस। और ब्रह्मोस एक जॉइंट वेंचर किनका है? इंडिया का है एंड रशिया का। ऐसी जॉइंट वेंचर की बात करें तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ये क्या था? इंडिया एंड फ्रांस के बीच में जॉइंट वेंचर था 2015 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? गुरुग्राम, हरियाणा में। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की। ठीक है, इसके द्वारा इससे पहले याद रखो इंटरनेशनल लेबर डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? पहला इंटरनेशनल लेबर डे ऑब्जर्व किया गया था फर्स्ट मई 1890 को। बात करें वापस इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के, इनके अभी इलेवेंथ डायरेक्टर जनरल बने हैं, वो कौन है? Gilbert Houngbo. ऑलराइट, गिलबर्ट होंगबो क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इलेवन डायरेक्टर जनरल बने तो हैं, लेकिन इसी के साथ साथ ही ये बने हैं पहले African who has been appointed as the director general of International Labour Organization. और पहला इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन डे हम कब ऑब्जर्व करते हैं? ये आपका अठारह सौ एक मई 1890 को हमने पहला international labour organiser labour day observe किया।
चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। हरेली, ये एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है किस स्टेट का? हरेली एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है, आपको याद रखना है किस स्टेट का? छत्तीसगढ़ का। फिर अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। यहाँ के अगर कुछ और फेस्टिवल्स देखें तो जैसे हरियाली, हरेली फेस्टिवल देख लिया, ये आपने क्या है? Harvest festival. फिर ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? पहली चीज़ ये जुलाई में ऑब्जर्व किया जाता है। दूसरा बात करें तो first fruit festival, first fruit festival वो कौन सा है? परात, ठीक है, वो भी छत्तीसगढ़ का है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर आपसे अगर मैं क्वेश्चन पूछूं, जरा बताओ, vice chief of Indian army कौन है? Vice chief of Indian army किनको अपॉइंट किया गया? Lieutenant general B S Raju को, ठीक है, ये नए vice chief of Indian army बने। फिर इसी के साथ साथ सीईओ कौन अपॉइंट किए गए हैं? जियो सावन के। जियो सावन एक आपका क्या है? ये आपका म्यूजिक के लिए है, जो म्यूजिक एप्लीकेशन है जियो की। तो जियो सावन के सीईओ कौन बने? साहस मल्होत्रा, ठीक। फिर इसी के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, कि first ever, first ever CTO, chief technical officer of CIA कौन बने? वो है नंद मूलचंदानी, ठीक है, नंद मूलचंदानी पहले सीटीओ बने सीआईए ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक। फिर अगर पूछा जाए एडवाइजर टू पीएम कौन बने अभी रिसेंटली? एडवाइजर टू पीएम कौन बने? वो है तरुण कपूर। और पीएम कौन अपने बता सकते हो आप? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। In which country the museum of the future is located? अच्छा क्वेश्चन है, अभी रिसेंटली बना है ये, कहाँ पर? दुबई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, ठीक है। ये तो था म्यूजियम ऑफ फ्यूचर, लेकिन अगर मैं पूछूं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स के लिए एक म्यूजियम इंडिया में कहाँ बना है? ये है दिल्ली में। कमिंग बैक, अगर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की बात करें तो इससे रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें याद रखनी है। ये कंट्री अभी रिसेंटली ग्रे लिस्ट में आया है, किसकी? एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में आया है। एफ ए टी एफ की बात करें तो एफ ए टी एफ के वो पहले सिंगापुरियन कौन बने जो कि हेड कर रहे हैं, प्रेसिडेंट बने हैं, वो कौन है? टी राजा कुमार, ठीक है। ये पहले सिंगापुरियन है जो कि हेड कर रहे हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स को। फिर दूसरी बात करें यूएई की, कि पहला आईआईटी आउटसाइड इंडिया कहाँ बनेगा? यूएई में बनेगा। फर्स्ट पेपरलेस गवर्नमेंट किसकी थी? वो किसकी थी आपकी? दुबई की थी।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आइए। Which organisation recently plans to shut down the Sophia telescope? ये सोफिया टेलीस्कोप क्या था जिसने अभी डिटेक्ट किया था? ये अच्छा क्वेश्चन है। सोफिया को क्या था, सोफिया टेलीस्कोप जिसने डिटेक्ट किया था वाटर ऑन मून। तो क्वेश्चन पूछ सकता है, मून पे वाटर डिटेक्ट करने वाला कौन सा टेलीस्कोप था? वो था आपका सोफिया। और इस सोफिया पे को किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लॉन्च किया गया था? नासा के द्वारा। एंड अब नासा इसको प्लान कर रहा है टू शट डाउन सोफिया, जिसने आपका कंफर्म किया था प्रेजेंस ऑफ, डिटेक्ट भी कह सकते हैं या फिर इसको कंफर्म ज्यादा बेटर रहेगा, कंफर्म किया था water, presence of water on moon. Next, which Indian state, in which state India's first greenfield grain based ethanol production plant, अभी हमने देखा था कहां पर है वो, बिहार में आपका सेटअप किया जाएगा। ठीक है, और बिहार के चीफ मिनिस्टर कौन है, जरा बता सकते हैं कौन है बिहार के चीफ मिनिस्टर? वो है नीतीश कुमार। उनके द्वारा ये बोला गया कि यहाँ पे पहला green field green based ethanol production plant setup किया जाएगा। कहाँ पर? पूर्णिया में, बिहार में। और ये जो है आपकी पेट्रोल की कॉस्ट को कम करने में हेल्प करेगा। पैंसठ हजार लीटर पर डे ये आपका प्रोडक्शन करेगा इथेनॉल का, जिस पे हम मेज और राइस का यूज करेंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी 47 मिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट अप्रूव किया to support the government of India's mission Karmayogi programme to strengthen the civil service capacity. Civil service capacity को इंप्रूव करने के लिए, उनको अप टू डेट रखने के लिए, नॉलेज प्रोवाइड करने के लिए, जो नई नई टेक्नोलॉजी है उसके बारे में इन्फॉर्म करने के लिए किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अभी 47 मिलियन डॉलर का लोन एक अप्रूव किया? कौन सा है वो ऑर्गेनाइजेशन? वो है आपका वर्ल्ड बैंक। इसमें भी याद रखना वर्ल्ड बैंक का डिपार्टमेंट है IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, इनके द्वारा ये लोन दिया जाएगा। इसका जो फाइनल मैच्योरिटी पीरियड है वो 11 साल का रहेगा और इसी में 4.5 इयर्स का ग्रेस पीरियड भी दिया जाएगा इनके द्वारा। तो वर्ल्ड बैंक करेक्ट आंसर आपका। हेडक्वार्टर कहाँ पे है वर्ल्ड बैंक का? वॉशिंगटन डीसी। यहीं पर आईएमएफ का भी हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। ठीक है, चलिए next, who was appointed as an ex officio member of the Monetary Policy Committee by the Reserve Bank of India board? किनको अपॉइंट किया गया? वो है राजीव रंजन। ठीक है, the approval was announced during the 595th meeting of the Central Board of Directors of RBI under the chairmanship of Shashikant, uh, Shaktikanta Das ji. Next, next अगर मैं आपसे पूछूं अभी रिसेंटली किनको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की पोस्ट पे अपॉइंट किया गया of Federal Reserve Bank of New York? Federal Reserve Bank of New York के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की पोस्ट पे किनको अपॉइंट किया गया? वो है अरविंद कृष्णा। फिर अभी विटले Whitley gold award से किनको सम्मानित किया गया था? वो है एक snow leopard expert Charudatt Mishra, Charudatt Mishra के द्वारा। ठीक है, चलिए इसी के साथ साथ अगर मैं आपसे अभी एक क्वेश्चन पूछूं, जरा बताओ, दो एक्सरसाइज थी, defender Europe and Swift S W I F T Swift response, ये दोनों एक्सरसाइज किन के द्वारा कंडक्ट कराई गई थी? नेटो के द्वारा कराई गई थी। ठीक है, याद रखना नाटो के द्वारा। और नाटो के द्वारा ही एस्टोनिया में एक एक्सरसाइज कराई गई थी साइबर सिक्योरिटी के ऊपर। ठीक है, ये भी याद रखना। Next, name the fast patrol vessel जिसको लॉन्च किया गया इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा अभी एक फास्ट वेसल को लॉन्च किया गया, ये आपको याद रखना है। This fast vessel is the fifth in the series of the five fast patrol vessels. इसको, ये जो फास्ट पेट्रोल वेसल है इसको किसके द्वारा बनाया गया है ये भी याद रखना, Garden Reach Ship Builders and Engineers के जी आर एस ई के द्वारा इनको बनाया गया। और ये जो वेसल है 48.9 मीटर लॉन्ग है, 7.5 मीटर वाइड है और कितनी 308 इसके वो रहेगी वेट, जो डिस्प्लेसमेंट रहेगा। ठीक है, तो पूछा जा रहा है क्या नाम है इस फास्ट पेट्रोल वेसल का, ये है कमला देवी। कमला देवी एक social reformer, social reformer and a freedom fighter थी। इनको ऑनर करने के लिए इनकी याद में ये फास्ट पेट्रोल वेसल का नाम कमला देवी रखा गया, वरना इसका क्या नाम है, यार्ड 2118। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे एन ओ ए आर, इसमें आर क्या होता है? सबसे पहले तो याद रखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा रिसेंटली लॉन्च किया गया था ये N O A R, N O A R website. Reason क्या है? It is to promote open access in the power sector, open access in power sector, इसको प्रमोट करने के लिए ये आपका एन ओ ए आर लॉन्च किया गया। Full form national open access registry. तो यहाँ पे आर की फुल फॉर्म क्या हो गई? रजिस्ट्री। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे की। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? 3 मई को ऑब्जर्व किया जाता है world press freedom day across the globe. और इसकी आपको थीम याद रखनी है, थीम क्या रहेगी? जर्नलिज्म अंडर डिजिटल सीज, ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2022 की। Next, dash joined as the East African Community as the seventh partner state. अगर ई ए सी की बात करें तो सबसे पहले देख लेते हैं ईस्ट, अ, East African Community is a regional intergovernmental organisation. छह पार्टनर थे इसके पहले, जैसे Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania and Uganda. तो ये छह पार्टनर थे पहले, अब इनमें एक सातवां पार्टनर ज्वाइन हो गया। पूछे हैं वो कौन सा पार्टनर है, वो है आपका कॉन्गो। और इनका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? टंजानिया में, ईएसी का। नेक्स्ट पे आते हैं, name the operation that was recently launched by the railway police force to take actions against the transport of illegal items. कौन सा था? ऑपरेशन सतर्क, आरपीएफ के द्वारा, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा था ये। और कब से कब तक? 5 से लेके 30 अप्रैल के बीच ये कंडक्ट कराया गया था। फिर अगर क्वेश्चन पूछा जाए, अगर आपसे अब मैं इंपॉर्टेंट डेज डिस्कस करता हूं, इंपॉर्टेंट डेज स्टार्ट करते हैं फर्स्ट में से, इंटरनेशनल लेबर डे एक मई को ही आपका Maharashtra and Gujarat statehood day observe करते हैं हम। फिर एक मई को या फिर फर्स्ट संडे ऑफ मई को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड लाफ्टर डे। दो मई को ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड ट्यूना डे और दो को ही हम वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे भी ऑब्जर्व करते हैं। तीन मई को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड प्रेस, ओ सॉरी, दो को हम तीन को ही ऑब्जर्व करते हैं world press freedom day, I correct myself here. दो मई को सिर्फ वर्ल्ड ट्यूना डे ऑब्जर्व करते हैं और तीन मई को ऑब्जर्व करते हैं world press freedom day and your world asthma day. हाँ जी, ये दो डे हम ऑब्जर्व करते हैं, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे और वर्ल्ड अस्थमा डे तीन मई को। फिर एक चीज़ और याद रखना, जो ये वर्ल्ड अस्थमा डे है ना, ये फर्स्ट ट्यूसडे को ऑब्जर्व किया जाता है मई को, ठीक है, और इस बार वो तीन मई को था वर्ल्ड अस्थमा डे। फिर चार मई को ऑब्जर्व करते हैं इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे। चार मई को ही हम कोल माइनर्स डे भी ऑब्जर्व करते हैं। पाँच मई को हम world Portuguese language day observe करते हैं और पाँच मई को ही वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे भी ऑब्जर्व करते हैं हम। और छः मई को ऑब्जर्व करते हैं इंटरनेशनल नो डाइट डे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट डेज थोड़ा सा रफली आइडिया ले लेना, पता होने चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, as per the twentieth edition of world press freedom index released by Reporters Without Borders, RSF के द्वारा रिलीज किया गया था वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। पूछा जा रहा है इंडिया की क्या रैंक रहेगी, इंडिया की रैंक है हंड्रेड एंड फिफ्टी। कितनी कंट्रियों में से? एक सौ अस्सी कंट्री में से। टॉप किसके द्वारा किया गया है यहाँ पर? नॉर्वे के द्वारा किया गया, ठीक है। यहाँ पे प्रेस की फ्रीडम सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? नॉर्वे में। और इंडिया की रैंक देखे जाए तो बहुत पीछे है इंडिया, तो यहाँ पे कम फ्रीडम है प्रेस की एज कंपेयर टू बाकी अदर कंट्रीज, नॉर्वे में सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट, अभी रिसेंटली एक डिक्लेरेशन साइन किया गया था for the future of internet कि इंटरनेट को ना free and open to everyone बनाना चाहिए। तो इसके लिए अभी एक डिक्लेरेशन साइन किया गया था 61 कंट्रीज के द्वारा। ठीक है, पूछा जा रहा है कि ये जो 61 कंट्रीज में से था क्या इंडिया था? नहीं, इंडिया ने इसमें साइन नहीं किया। तो याद रखना ये जो डिक्लेरेशन था for the future of internet, इसमें क्या था कि इंटरनेट को ना ओपन रखने देना चाहिए, फ्री होना चाहिए और न्यूट्रल होना चाहिए सभी के लिए। तो यूएस, कनाडा, आपका यूरोपियन यूनियन, फ्रांस, इन सब ने साइन किया, लेकिन इंडिया ने इस पर साइन नहीं किया। डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन से हटने वाला कंट्री कौन है? वो है रशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिकॉर्न्स के ऊपर। यूनिकॉर्न क्या होता है? ये एक वो स्टार्टअप होता है जिसकी मार्केट कैप एक बिलियन डॉलर से ऊपर हो चुकी होती है। तो यूनिकॉर्न की बात करें तो इंडिया का हंड्रेड यूनिकॉर्न कौन सा बना, ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन में। तो वो है ओपन फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज, आपका हंड्रेड यूनिकॉर्न बना है इंडिया का। ठीक है, ये एक नियो बैंकिंग स्टार्टअप है जिसने एक बिलियन डॉलर की अपनी इवैल्यूएशन को रीच किया with in the series D round of fund raising. ठीक है, फिर यूनिकॉर्न जैसा हम ही देख चुके हैं, ये क्या है, एक स्टार्टअप जिसकी मार्केट कैप वन बिलियन डॉलर से ऊपर होती है। नेक्स्ट पे आते हैं अरविंद कृष्णा, ये चेयरमैन एंड सीईओ अपॉइंट किए गए हैं किस कंपनी के? अरविंद कृष्णा याद रखना, अभी जो ये है करंटली ये क्या है, सीईओ एंड चेयरमैन है आईबीएम के। ये न्यूज में क्यों थे अरविंद कृष्णा? क्योंकि इनको अभी जैसे हमने पढ़ा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अपॉइंट किया गया फेडरल रिजर्व का ऑफ बैंक ऑफ न्यूयॉर्क में। ठीक है, चलिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्या हुआ, ये अभी कहाँ पे है, आईबीएम के chairman and chief executive officer हैं। ठीक है, ये यहाँ पर सिंस जैन 2021 इसी पोस्ट पे हैं, to the post of chairman and CEO of IBM. Next पे आते हैं, बुक है reporting India my 70 years journey as a journalist. ये बुक को ऑथर किनके द्वारा किया गया ये पूछा जा रहा है। प्रेम प्रकाश, प्रेम प्रकाश के द्वारा इस बुक को ऑथर किया गया। ठीक है, याद रखिएगा my 70 year journey as a journalist, ये वॉज रिलीज्ड इन द कहां पर, कोलकाता वेस्ट बंगाल में इस बुक को रिलीज किया गया था। नेक्स्ट, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताओ जरा अभी recently state of the world forest 2022 की रिपोर्ट रिलीज की गई थी United Nation Food and Agriculture Organisation के द्वारा, जिसमें बताया गया कि पिछले 30 सालों में जो वर्ल्ड में फॉरेस्ट कवर है ना वो 10% से कम हो गया है, मतलब डिक्रीज पे दिख रहा है हमें जो फॉरेस्ट कवर है इन द लास्ट 30 ईयर्स। ठीक, इसी के साथ साथ अगर आपसे क्वेश्चन पूछ, अगर आपसे पूछा जाए वो कौन सी पहली डिस्ट्रिक्ट है इंडिया की जिसमें हर विलेज में आपका क्या है, एक लाइब्रेरी है, वो है जमतारा डिस्ट्रिक्ट। और ये जमतारा डिस्ट्रिक्ट कहाँ है, झारखंड में।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे। नेक्स्ट कह रहा है केविन एंडरसन, ये किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? टेनिस से बिलोंग करते हैं केविन, केविन एंडरसन। ठीक है, और ये किस कंट्री के लिए बिलोंग करते हैं, किस कंट्री से? साउथ अफ्रीका से, टेनिस से बिलोंग करते हैं और ये स्पोर्ट्स टेनिस साउथ अफ्रीका इनकी कंट्री। नेक्स्ट है इंडिया की पहली फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब कहाँ सेटअप किया गया? हमने बात की थी हैदराबाद तेलंगाना में इसको सेटअप करा गया था। ठीक, चलिए ऑब्जेक्टिव क्या था? To incorporate and promote efficient and sustainable technologies जो आपके फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में बढ़ावा दे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का मौका दे। नेक्स्ट, इंडिया का पहला ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी कहाँ सेटअप किया जाएगा? ये भी हम देख चुके हैं, ओडिशा में सेटअप किया जाएगा। ठीक है, ये एक रिपोजिटरी मतलब एक डाटा कलेक्शन सेंटर सा रहेगा आपका किनके ट्राइबल पॉपुलेशन की हेल्थ के ऊपर। ठीक है, याद रखने का ट्राइबल पीपल के लिए उनकी जो हेल्थ है उनके लिए एक प्रॉपर डाटा उनका रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए ये first tribal health observatory launch की गई कहां पर? ओडिशा में। नेक्स्ट, CEPA, अभी रिसेंटली याद रखना India and United Arab Emirates के बीच में ये एक comprehensive economic partnership agreement sign किया गया जो कि 1 मई से इफेक्टिव हो गया है। ठीक है, 1 मई 2022 से ये इफेक्टिव हो गया, लागू हो गया। ये एक bilateral, biggest bilateral trade pact है between India and UAE। CEPA इसका नाम था, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। पूछा जा रहा है ई की फुल फॉर्म क्या है, तो ई है यहाँ पर economic. Next, dash became the first public sector bank to go live on the double A framework. Double A क्या है? अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क। ये किसके द्वारा गया था? आरबीआई के द्वारा लाया गया था। ठीक है, पूछा जा रहा है कि वो कौन सा बिगेस्ट, वो, वो कौन सा पहला पब्लिक सेक्टर बैंक बना to go live on the double A framework, जो आपका अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क है, जो इनिशिएटिव किसका था मैं बता रहा हूँ, आरबीआई के द्वारा लाया गया था। किस लिए? To improve credit delivery. तो किन के द्वारा लाया गया था ये? ये आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लाया गया। वो, वो किन के द्वारा लाया गया था? लाया तो ये आरबीआई के द्वारा गया था, लेकिन इनको पहला पब्लिक सेक्टर बैंक जो उस पर लाइव गया था इस डबल ए फ्रेमवर्क पे, वो कौन सा है आपका? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। नेक्स्ट अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, जरा बताओ पहली सिटी, ये पिछले महीने के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स डिवाइस चल रहे हैं, पहली सिटी जिसमें वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम लाया गया, ये कौन सी सिटी थी आपकी? आगरा। पायलट बेसिस पे, ट्रायल बेसिस पे ये लाया गया था। ठीक, चलो फिर आ जाता है वो बताओ वो पहली state migration tracking system application, migration tracking system application लाया गया किस स्टेट में for portability of integrated child development services scheme के अंडर, तो ये है महाराष्ट्र। ठीक है, ये है महाराष्ट्र। फिर हम देख ही चुके हैं इंडिगो वो पहला एयरलाइन बना टू यूज इंडिया का पहला नेविगेशन सिस्टम जो है गगन। फिर भीम यूपीआई, भीम यूपीआई को कहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया, ऑपरेशनल लाया गया? नियो पे। नियो पे कहाँ है? ये नियो पे टर्मिनल्स कहाँ है? ये आपके यूएई में है, ठीक है। स्लोवेनिया के प्राइम मिनिस्टर कौन बने? रॉबर्ट गोलोब। और इंडिया गेस्ट ऑफ ऑनर बन के जाएगा कहाँ पर? पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में। Next, who will chair the 18 member secondary market advisory committee. ये जो एस, याद रखना सेबी के द्वारा अभी ये 17 मेंबर की कमेटी थी, इसको रीस्ट्रक्चर करा गया और इसको 18 मेंबर की कमेटी बनाया गया। इससे पहले इन ये जो चेयरपर्सन बने, इनसे पहले ये जो आपकी एडवाइजरी कमेटी थी ये माधबी पुरी बुच जो कि हेड है सेबी की, उनके द्वारा हेड की जा रही थी ये 17 मेंबर की कमेटी, बट अभी 18 मेंबर की हो गई है। और किनको इनका हेड बना दिया गया है वो है जी महालिंगम, गुरुमूर्ति महालिंगम। ये एक फॉर्मर फुल टाइम मेंबर थे सेबी के, जिनको अब एक 18 मेंबर एडवाइजरी कमेटी का पैनल बना दिया गया, जो कि पहले 17 मेंबर की कमेटी थी। Next, Olympic Council of Asia ने रिसेंटली अनाउंस किया कि कौन से एडिशन ऑफ एशियन गेम्स को पोस्टपोन कर दिया गया है इन सितंबर 2022, वो पोस्टपोन कर दिए गए थे, ठीक है, जो कि सितंबर में होने हैं 2022 में चाइना में, उनको पोस्टपोन कर दिया गया था एशियन गेम्स को। वो कौन से एडिशन के गेम्स थे? वो नाइनटीन्थ एडिशन के गेम्स थे। कोविड नाइनटीन सिचुएशन की वजह से उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। Next, which company recently became the largest fast moving consumer good company. Fast moving consumer goods क्या होते हैं? जो आपके डेली सामान निकलता रहता है, जो किराना का सामान होता है। तो सबसे पहले थी हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, लेकिन अब इस कंपनी को सरपास कौन कर गया है? अदानी विलमार लिमिटेड के द्वारा हल को सरपास कर दिया गया टू बिकम द इंडिया की fastest moving consumer good company. Next, name the scientist from NASA जिनको वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया। इन्होंने रिसर्च किया था कि जो हमारा क्लाइमेट चेंज है, क्लाइमेट चेंज का हमारे फूड प्रोडक्शन पे क्या इफेक्ट रहता है, उसको चेंज किया था, वो उस पर रिसर्च की थी, ठीक है। हमारा जो फूड प्रोडक्शन है वो कैसे इम्पैक्ट करता है क्लाइमेट चेंज की वजह से, ये जो रिसर्च की, इस रिसर्च की वजह से वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया सिंथिया रोजनबर्ग को, जो कि एक साइंटिस्ट है at NASA. Next question, dash became the India's first state to introduce a scheme जिसका नाम है जीवहाला। हम देख ही चुके हैं जीवहाला क्या है, ये एक पर्सनल लोन्स की स्कीम है जो कि प्रोवाइड की जाती है प्रिजनर्स को, और किन कौन सी स्टेट के द्वारा, ये है आपकी महाराष्ट्र स्टेट के द्वारा ये स्कीम प्रोवाइड की जाती है प्रिजनर्स को लोन के लिए, ठीक है। इसी के साथ साथ याद रखना पचास हज़ार तक का लोन ये ले सकते हैं at a interest rate of seven percent, और इनमें से एक परसेंट जो होगा वो आपका प्रिजनर्स के वेलफेयर के लिए ही फंड में चला जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ हो गया महाराष्ट्र।
नेक्स्ट बात करें स्ट्रिप्स। स्ट्रिप्स की फुल फॉर्म क्या है? Separate trading of registered interest and dash, and आपका यहाँ पे हो जाता है principal. I repeat, separate trading of registered interest and principal and securities. ये स्ट्रिप्स है। ये strips are the securities created by separating the cash flow associated with regular G sec. ठीक है, जैसे आपका semi, semi annual coupon payment होता है and the final payment principal to be received from the issuer itself into the security market. ये जीरो कूपन बॉन्ड्स होते हैं जिनको जेड सी बी भी बोला जाता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन पी का क्या है? प्रिंसिपल। नेक्स्ट हम बात करेंगे एनएसओ, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा अभी एक thirteenth edition of periodic labour force survey को रिलीज किया गया। इस पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे में बताया गया कि जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है इंडिया में फॉर द थर्ड क्वार्टर, जो कि अक्टूबर से लेकर दिसंबर के बीच होता है, उसकी जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो है 8.7% की। ठीक है, याद रखिएगा, third periodic labour force survey NSO के द्वारा लाया गया। अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करी गई इंडिया में थर्ड क्वार्टर के, बताया गया कि अक्टूबर से दिसंबर के बीच में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट था 2021 में कितना था? 8.7%। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे Indian coast guard was commission with second air squadron 845 squadron, जिसको क्या, अ, अभी कमीशन किया गया? Dhruv advance light mark 3 helicopter से। पूछा जा रहा है ये advance light, अ, Dhruv advance light helicopter mark 3, ये हेलीकॉप्टर्स को कहाँ आपका कमीशन किया जाएगा? तो ये केरला में, को-, केरला कोची में कमीशन किया जाएगा बाय इंडियन कोस्ट गार्ड। ये भी याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है। फिर next question, next charge. Next charge एक जॉइंट वेंचर है आपका दो कंपनियों के बीच, एक्साइड और लैश लॉन्च। ये जो लैश लॉन्च है ये स्विट्जरलैंड बेस्ड कंपनी है। इन दोनों ने मिलके एक कंपनी बनाई नेक्स्ट चार्ज के नाम से। ये नेक्स्ट चार्ज ने अभी अपना मास प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया है इंडिया की largest lithium ion battery plant में। कहाँ पर है ये इंडिया का लार्जेस्ट लिथियम आयन प्लांट? ये आपका लोकेटेड है गुजरात में, प्रांतिज गुजरात में आपका इंडिया का largest lithium ion battery plant है, जहां पर नेक्स्ट चार्ज ने अपना प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया गया है। और नेक्स्ट चार्ज क्या है? नेक्स्ट चार्ज, नेक्स्ट चार्ज आपका एक जॉइंट वेंचर है Exide and Lechland south, Switzerland की कंपनी के बीच। ठीक है,
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो पहली कंपनी कौन सी बन गई है, पहली फर्स्ट इंडियन कंपनी। इसने दो काम करे हैं। पहला तो ये hundred billion, hundred billion USD इन्होंने अचीव किया, हंड्रेड बिलियन डॉलर का रेवेन्यू अचीव किया, ठीक है, फिस्कल ईयर 2022 में। एक और चीज, इन्होंने मार्केट कैप अचीव की है 250 बिलियन डॉलर की, ठीक है, 100 बिलियन डॉलर का रिवेन्यू 2022 में और मार्केट कैप अचीव की इन्होंने 250 बिलियन डॉलर की। कौन सी कंपनी, आपसे ये पूछा जा रहा है, वो है आपकी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ठीक है, चलिए next question, who was recently appointed as the part time chairman of the City Union Bank? दो साल के लिए किनको अपॉइंट किया गया part time chairman of City Union Bank? कौन बने वो जरा बताइए, कौन है वो व्यक्ति जिनको अपॉइंट किया गया Part time chairman of the City Union Bank कितने टाइम के लिए? दो साल के लिए। कौन है वो ज़रा बताइए? वो है एम नारायण जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है। How many total seats are there in Jammu and Kashmir as per the delimitation commission? Delimitation commission के हिसाब से Jammu and Kashmir union territory में कितनी सीट्स हैं? नब्बे सीट्स हैं। Next, India is the world second largest producer of wheat. Second number पे कौन आ जाता है? वो फर्स्ट पे कौन है? सेकंड पे आ जाता है इंडिया। पूछ रहा है आप पे फर्स्ट नंबर पे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वीट कौन है? वो है आपका चाइना। ठीक है, चाइना। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर ऐसा ही सेशन आप चाहते हैं फ्यूचर में आपके लिए आता रहे, ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए फ्यूचर में लाते रहें, तो आपको कमेंट करके नीचे ज़रूर बताना है कि आपके क्या व्यूज़ हैं, बिकॉज आपके कमेंट की बहुत वैल्यू रहती है।
तो फ्रेंड्स ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको आज हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है तो जल्दी से जाइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और फ्रेंड्स अगर आपको हमारे कंटेंट से रिलेटेड या फिर हमारे कोई ऐप से इशू आ रहा है, कोई भी आप आपको प्रॉब्लम है, तो आप हमारी जीमेल आईडी जो कि है support at the rate of affairs cloud dot com या फिर हमारा नंबर 9677333862 पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड हमारी टीम जल्दी से जल्दी आपके इशू को रिजॉल्व करने में आपकी सहायता करेगी। So take care.